Subscribe to our channel Awaz TV and press the bell icon for updates.
अस्सलाम प्रोग्राम Jawab Khappy सां गॾु मां आहियां Imtiaz Mir. मरियम नवाज़ साहिबा मीडिया सां गुफ्तगू कई आहे, हम पागल नहीं हैं, इतनी जद्दोजहद के बाद डील करेंगे, किससे करेंगे और क्यों करेंगे डील? ऐं उन सां गॾु आज़ाद कश्मीर जा इलेक्शन, बिलावल साहब बार बार चए थो मैं अपने जियालों को रोका हुआ है, हमारे साथ मुकाबला करना है तो वोट से मुकाबला करो। ऐं sindh जी कारकर्दगी बि तव्हांजे साम्हूं आहे। ऐं मौलाना फ़ज़लुर रहमान इमरान ख़ान खे छुटल कारतूस करार ॾिनो आहे ऐं उनखे चयो आहे त उनजी का अहमियत न आहे, जेकॾहिं हुजे हा त क़ौमी सलामती जी कमेटी में हुजे, उन खे घुरायो वञे हा। उन जो मौक़िफ़ इहो आहे। हिते ॻाल्हाइण पंहिंजे स्टूडियो में दावत ॾियां मोहतरम जनाब Barrister Ali Tahir साहब, तज्ज़िया निगार आहिनि, अकेडमिक एनालिस्ट आहिनि, वकील आहिनि मारूफ़। सर मैं आपको welcome करता हूँ अपने शो में।
Sir my pleasure sir.
Sir Maryam Nawaz साहिबा बार बार ये तासुर दे रही कि हमें पागल तो नहीं है, इतनी जद्दोजहद की है, इसके बाद अभी डील करेंगे, क्या आपको लग रहा है?
सर मैं तो इसको रिलेट कर लेना कि अंदर बेचैनी अब पार्टी के भी है। राना तनवीर साहब का आप देख लें, बेचैनी नज़र आ रही है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि वो पाँव पड़ने वाला स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए था, जब पता था कि वो पब्लिकली पाकिस्तान में अंदर कमेटी की बातें रिपोर्ट हो जाती हैं तो तो अंदर भी तो एक बेचैनी है ना कि पीडीएम को दोबारा एक्टिवेट किया है, मरियम नवाज़ साहिबा वहाँ से मिसिंग थी। अब उनकी जस्टिफिकेशन जो भी हो कि मैं बिज़ी आज़ाद कश्मीर में थी या कहीं पे थी, जाए रह रहे उन्होंने वो जस्टिफिकेशन तो देनी है। लेकिन बात यह है कि वो जो एक धुआंधार तकरीरें मरियम नवाज़ किया करती थीं वो वाली पोजीशन एज सच नहीं रही। तो बड़े टाइम से ये नून लीग जो है ये आयल के दोनों तरफ खेल रही है। एक तरफ से वो ये भी कहते हैं कि हम अब आपको गिरा के छोड़ेंगे और आपने हमसे रिज़ाइन मांगा था और बड़े वो लंबे चौड़े इल्ज़ामात लगा देते हैं। एक तरफ वो डॉन लीक्स पे आपको पता है पहले भी कमेटी भी बना चुके हैं, दूसरी तरफ वो ये भी कहते हैं कि हम बात करने के लिए तैयार हैं। शहबाज शरीफ, ये कहानी शुरू होती है, शहबाज शरीफ ने सुहेल वड़ाइच से इनफॉर्मल बात की और उन्होंने अपने कॉलम के अंदर सारा कुछ लिख दिया। और अभी भी जिस तरह से रिप्रोच किया जा रहा है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ, तो सोच तो बहुत मुख्तलिफ है। ज़ाहिर है एक इमेच्योर सोच है मरियम नवाज़ साहिबा की जो कहती हैं कि शायद इदारों से लड़ा जा सकता है। ये बात आखिरकार हर बंदा समझ ही जाता है कि इंस्टीट्यूशन से लड़ना किसी इंडिविजुअल की जो है वो ताकत नहीं होती कि वो इंस्टीट्यूशन से लड़ पड़े। शहबाज शरीफ ने क्योंकि एक लंबा अरसा ज़ाहिर है politics में गुजारा है, वो चीफ मिनिस्टर भी रहा है और एक लंबा अरसा वो ये चीज़ें देखता हुआ आया है, उम्र में वो पहुंच चुके हैं, तो इस वजह से शायद वो इन चीज़ों को बेहतर समझते हैं कि नून लीग जो ख़ुद इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी रही है, जिनकी क्रिएशन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से थी, जो जब भी पावर में आए इस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिला के आए, वो इस बात को समझते हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट को उस हद तक टारगेट नहीं कर सकते कि चीज़ें रिप्रोच से बाहर हो जाएं, क्योंकि कई दफ़ा फिर लड़ाई ऐसी भी हो जाती है कि बात करने का बीच में कोई जो है वो इम्कान रहता नहीं है। तो मैं नहीं समझता कि शहबाज शरीफ साहब उस तरफ चीज़ को लेके जाने देंगे। मरियम नवाज साहिबा ज़ाहिर है बार बार दूसरी तरफ वो खींचने की कोशिश तो कर रही हैं।
सर, आपको क्या लग रहा है कि इमरान खान साहब वाकई अननेसेसरी एक हिस्सा बन गए हैं? अब आपको लग रहा है कि अब उनकी अहमियत नहीं है, एहसास नहीं है, चला हुआ कारतूस हैं, उनको कौमी सलामती की मीटिंग में आए नहीं, बुलाए नहीं गई, एक अभी भी यही चीज़ क्या कहेंगे आप?
सर, फैक्चुअल बात करते हैं कि वो मुल्क का वज़ीर आज़म है और यही बातें हम नवाज़ शरीफ के बारे में भी सुनते रहे, आसिफ ज़रदारी के बारे में भी सुनते रहे। नवाज़ शरीफ को कहते थे कि अब्बा ले आए थे और अब्बा डिक्टेट करते थे, वो तीन दफ़ा मुल्क का वज़ीर आज़म बना है आज तक लोगों का। लेकिन पब्लिक परसेप्शन यही है कि शायद वो चिट्टों से पढ़ने वाला बड़ा गोंगलूस है। वो इस चीज़ को रियलाइज़ नहीं करते कि उसने जो वोटर इमेजिनेशन है पंजाब के अंदर वो कैप्चर की है। अच्छा, इसी तरह आसिफ ज़रदारी साहब का भी कहा जाता है कि उन्होंने पार्टी को बर्बाद कर दिया और पंजाब गिरा दिया और वो सिर्फ डीलों के एक्सपर्ट हैं, बाकी उनका कुछ नहीं है। लेकिन आपने देखा है कि वो पाकिस्तान के सदर भी रहे, तीसरी दफ़ा sindh में हुकूमत भी कर रहे हैं। तो बहुत सी चीज़ें कह दी जाती हैं पर्सनैलिटी वाइज हमारी politics के अंदर जो ऑन ग्राउंड ट्रू नहीं होती। तो ये कहना कि उनकी कोई हैसियत नहीं है, ये तो वही बात होगी कि अंगूर खट्टे हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म तो वो मुल्क का है और जो बंदा मुल्क का वज़ीर आज़म है आप कहें कि उसकी अहमियत नहीं है, तो ये बात समझ से कासिर है। अब दूसरी बात ये आती है कि एक उन्होंने इसी के साथ रिलेटेड जो बात की कि उन्होंने कहा कि इन इनके अलावा उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। ऐसी बात नहीं है, हर बंदा आपको पता है पाकिस्तान में इक़्तिदार के पीछे, कुर्सी के पीछे भूखा है। आ, अगर उनके पीछे कोई मुतबादिल नहीं है तो क्यों छः मिनट के अंदर नून लीग ने आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के ऊपर जाके वोट की दिया था, वहाँ पे करते ना चले। तो नवाज शरीफ साहब भी इसी चक्कर में खड़े हैं कि किसी तरह इस्टेब्लिशमेंट से डील हो जाए। शहबाज शरीफ साहब भी इसी चक्कर में हैं। मरियम नवाज साहिबा अभी सियासत को उस तरह से समझती, मैं समझता हूँ, मेरा एनालिसिस ये है कि समझ नहीं पा रही।
क्या एस्टेब्लिशमेंट अभी भी इमरान खान के साथ है?
सर देखें, एक तो उन्होंने एक तो कमिटमेंट उन्होंने दिखाई है और वो कमिटमेंट ये है कि इस दफ़ा वो जमहूरी हुकूमत के साथ साथ चल रहे हैं।
ये वो, ये क्या वो भी दोनों तरफ हैं?
पाकिस्तान में माशाअल्लाह तीसरी जमहूरी हुकूमत होगी जो अपना टेन्योर पूरा कर देगी। ये हिस्ट्री में इस मुल्क में पहली दफ़ा हुआ है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि changing times call for changing measures as well. तो ये हमने देखा है कि कभी इदारों की रिलेशनशिप किसी एक पार्टी से बहुत बेहतर हो जाती है, एक स्टेज पे आके बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। नवाज शरीफ साहब 1999 में बड़े अच्छे हाई वेव के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ आए थे, लेकिन उसके बाद उनकी जंग जनरल जहांगीर करामत से भी लड़ाई हो गई, उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ से भी लड़ाई हो गई। इसी तरह जो बाजवा साहब हैं वो भी प्राइम मिनिस्टर साहब के नॉमिनी थे। ऊपर की तो पूरी कैडर आपको पता है रिटायर कर दी गई थी, लेकिन उसके बाद कहते हैं कि उनके आज ताल्लुकात ठीक नहीं हैं। साकिब निसार साहब को भी पहली जो पब्लिक पोजीशन थे वो भी देने वाले नवाज शरीफ साहब थे, लेकिन एंड में आपने देखा कि उनके भी मामलात आपस में बेहतर नहीं थे। आज पूरी नून लीग बैठ के साकिब निसार के ऊपर बातें करती है। तो ये तो चीज़ें चेंज टाइम के साथ होती रहती हैं। ये पब्लिक रिलेशंस होते हैं, कभी एक तरह से नहीं रहते। जाहिर है आसिफ अली ज़रदारी साहब ने मौका देखा, वो पीडीएम को छोड़ के उन्होंने सेनेट में अपना अपोजिशन लीडर भी बनाया, उन्होंने चंद रिलीव्स भी ली, तो वो उन्होंने जैसे ही मौका देखा वो उस तरफ उन्होंने लाइन टो कर ली। ये वही आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं जो कहते थे मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा। इसी तरह नवाज शरीफ साहब भी जैसे देख जब देखते हैं कि अब चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं तो वो भी कोशिश करते हैं कि री अप्रोच हो जाए। शहबाज शरीफ साहब बड़ी देर से कोशिश कर रहे हैं। तो मैं नहीं समझता कि इस बात में सब्सटेंस है कि इमरान का, क्योंकि और कोई उनके साथ मिलना नहीं चाहता इसलिए इमरान उनकी मजबूरी है। Not true at all. इस मुल्क में
एक तासुर जी आ जाता है कि अगर ये सारी जमातें मिलके कोशिश करें तो ये government गिर जाएगी। पीपल्स पार्टी आपको पता है government है, यही सब कहते हैं, जितने भी तज्ज़िया निगार हैं, जितने भी राइटर्स ये कहते हैं पीपल्स पार्टी इस हुकूमत को गिराना नहीं चाहती क्योंकि sindh में उनकी अपनी हुकूमत है, जाएगा तो सिस्टम चला जाएगा।
बिल्कुल ऐसे ही वो स्टेक होल्डर हैं, बिल्कुल स्टेक होल्डर हैं, लेकिन ना सिर्फ पीपल्स पार्टी, मैं समझता हूँ कि नून लीग भी इस हुकूमत को गिराना नहीं चाहती, वरना वो बुज़दार को अगर चेंज करना चाहते तो चेंज करना इतना मुश्किल नहीं है।
हाँ
काफ लीग की एक बड़ी अच्छाई ये है कि वो बड़े फ्लूइड हैं, वो आज ए कैंप में है तो कल बी कैंप में होते हैं और ए और बी कैंप के बीच में राब्ते भी रखते हैं। वो कभी इस उनकी चौधरियों की ये क्वालिटी है कि वो कभी चीज़ को इस नहज पे नहीं लेके जाते कि जहाँ पे बात हो जाए कि आइंदा हमने आपसे बात ही नहीं करनी, वो इस नहज पे चीज़ को जाने ही नहीं देते, बड़ा रूम देते हैं। तो अगर पीपल्स पार्टी, काफ लीग और नून लीग मिलके चाहते तो उस्मान बुज़दार को चेंज कर सकते थे और कुछ ना करते। जो बजट था, बजट के ऊपर ही एक फाइट रेजिस्टेंस। तो मैं नहीं समझता कि इस वक्त नून लीग के भी इंटरेस्ट में है कि कोई हुकूमत गिरे, क्योंकि उससे वैक्यूम ही क्रिएट होना है। चीज़ें इस वक्त उस तरह से उनके हक में नहीं जाएंगी। हाँ, इस बात में कोई शक नहीं है कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब चाहते हैं कि गिरे, क्योंकि उनके हाथ में इस वक्त कुछ नहीं है, वो ख़ुद पार्लियामेंट से बाहर बैठे हैं। और मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा किसी वजह से, मुझे नहीं वजह वैसे समझ आ रही, लेकिन वो भी किसी वजह से यही चाहती हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनली या अनकॉन्स्टिट्यूशनली कुछ स्ट्रीट पावर से या किसी अदालत के ज़रिए किसी ना किसी तरह इस हुकूमत को पैक करके घर भेज दिया जाए। लेकिन जो बड़े पॉलिसी मेकर्स हैं दोनों बड़ी पार्टियों में अपोजिशन की जो मैटर करती हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, वो दोनों ये बात नहीं चाहते कि किसी किस्म का वैक्यूम पैदा हो जब तक वो अपना गार्ड और स्ट्रॉन्ग नहीं कर लेते। वो अपने आप को इस जगह पे नहीं लेके आते कि जहाँ पे वो क्लियरली चीज़ों को डिक्टेट कर सकें, उनके पास रूम हो, वो कभी इस तरह की गलती नहीं
क्या सर इस government को तीन साल के अंदर government एक्सपोज हो गई है कि डिलीवर नहीं कर सकती, रिलीफ नहीं दे सकते, गैस का मसला, बिजली का मसला, महंगाई, बेरोजगारी, तीन साल के अरसे में हुकूमत तो नाकाम साबित हुई है।
सौ फीसद। और <clears throat> एक चीज़ इस डेमोक्रेसी के लोगों ने भी सीखनी थी जो दुनिया आज से सौ डेढ़ सौ साल पहले सीख चुकी थी, और वो ये थी कि इलेक्शन उसको नहीं जीतना चाहिए जो सबसे ज़्यादा प्रोमिसेस करता है, इलेक्शन उसको जीतना चाहिए जिसका सबसे ज़्यादा होमवर्क होता है। तो ये हमारी ज़ाहिर है कि यंग डेमोक्रेसी है, अभी तो आपको पता है सर पंद्रह साल भी पूरे नहीं हुए हैं हमारी इस डेमोक्रेसी को, तो ये आहिस्ता आहिस्ता लोग इस चीज़ को सीखेंगे। नो डाउट इनकी जो इनकॉम्पिटेंस है वो बेयर लेडन है, कोई भी अगर इंडिपेंडेंट एनालिस्ट देखेगा तो वो इस ही नतीजे पर पहुंचेगा that they have the wrong man for the wrong job. जो दोस्त यार बेली थे, फर्स्ट टाइमर्स थे, वो वफाकी वज़ीर लगे हुए हैं, समझ उनको कुछ नहीं आ रहा। फाइनेंस मिनिस्टर एक अरेंजमेंट बन गई है वो म्यूज़िकल चेयर्स की कि तू जा तो मैं आऊँ, मैं जाऊँ तो तू जाए। माशी पॉलिसी कोई स्ट्रेट नहीं है। वज़ीर आज़म कैजुअल हैं, अभी बलूचिस्तान में भी तकरीर करके आए, मैं समझता हूँ दोबारा विदाउट टॉकिंग पॉइंट्स वो कैजुअल इधर उधर की वो बातें मार के आ गए।
बलूचिस्तान वाले इशू पे मैं बात करना चाहता हूँ, मैं सोच रहा हूँ
जो, हाँ तो देखें ना, ये तो
हजार हजारे वाल कम्युनिटी से पहले तो उनको मिलना चाहिए। आपको पता है जब वो लाश रखे तो मैं लाशों से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, याद होगा आपको। ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद नहीं, ब्रेक जो टाइम थी आप ब्रेक कहाँ था।